Hello my dear students, welcome to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ मैं grade nine volume and surface area chapter का क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं ये क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, the diameter of a copper sphere is six centimetre. तो इस तरीके से कॉपर स्फीयर है और उसका क्या दिया है, डायामीटर दिया, डायामीटर दिया है। और हमको ये पता है कि जितनी भी फार्मूलाज होती है उसमें रेडियस यूज़ होता है फार्मूला में। तो डायामीटर जब दिया होता है तो हम रेडियस कैसे निकालते हैं, डायामीटर का हाफ हो जाएगा हमारा रेडियस। तो यहाँ पे सिक्स है तो हम रेडियस क्या लेंगे, थ्री सेंटीमीटर लेंगे जब हम स्फीयर के फॉर्मूला में यूज़ करेंगे तब। The the sphere is melted and drawn into long wire. तो ये पूरा जो स्फीयर है इसको मेल्ट किया। तो स्फीयर क्या होता है, एक छोटा बॉल जैसा होता है। अब वो थ्री डी स्ट्रक्चर है, तो उसका वॉल्यूम जितना ये स्फीयर है वो मेल्ट करेंगे जब, तो जितना वॉल्यूम टोटल उस स्फीयर का होगा उस पूरा वॉल्यूम ऑफ मेटल को हम एक लॉन्ग वायर में कन्वर्ट कर रहे हैं यहाँ पे। तो जितना स्फीयर का वॉल्यूम होगा उतना ही वॉल्यूम वायर का भी होगा, ठीक है। तो the sphere is melted and drawn into long wire. ऐसे लॉन्ग वायर में स्फीयर को मेल्ट करके लॉन्ग वायर उसका बनाया है। तो वॉल्यूम दोनों का सेम ही होगा, सिर्फ शेप जो है वो डिफरेंट हो जाएगा क्योंकि सारा मेटल मेल्ट करके उसका वायर बनाया है। तो volume of sphere will be equal to volume of ये वायर। अब वायर देखो क्या है, लॉन्ग सिलेंडर जैसा है, ठीक है। तो वॉल्यूम जब इसका निकालेंगे तो कौन सी फार्मूला डालेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर की फार्मूला हम डालेंगे। अब यहाँ पे uniform circular cross section, wire कैसी है, यूनिफॉर्म है। यहाँ पे जो इसका जो ये साइड का सर्कल बनता है ये पूरा यूनिफॉर्म है इस तरीके से। If the length of wire is thirty six centimetre, अभी ये वायर की लेंथ कितनी है, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर है। फाइंड इट्स रेडियस, उसका रेडियस हमें निकालना है। किसका रेडियस, वायर का रेडियस हमें निकालना है। तो वायर की लेंथ क्या है, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो जो लेंथ है उसकी, वो उसका क्या हो जाएगा फॉर्मूला अगर हम देखते हैं सिलेंडर का, तो उसमें है पाई आर स्क्वायर एच। तो ये सिलेंडर की हाइट हो गई, तो हाइट की जगह हम क्या लेंगे, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर, जब हम सिलेंडर का वॉल्यूम निकालेंगे तब। तो इस तरीके से आपको मैं समझाना है। इसका मेन पॉइंट यह है कि वॉल्यूम जो स्फीयर है और वॉल्यूम ऑफ जो नया वायर है वो दोनों सेम होगा, ठीक है, क्योंकि हम उसी को मेल्ट करके वायर बना रहे हैं, स्फीयर को मेल्ट करके। अब रेडियस ऑफ स्फीयर हम लेंगे कैपिटल आर, क्योंकि यहाँ पे दो फिगर है, एक स्फीयर है एक वायर है, दोनों अलग अलग फिगर है। तो हम अलग अलग डिफ्रेंशिएट करने के लिए स्फीयर का रेडियस कैपिटल आर लेंगे। तो जैसे मैंने बताया डायमीटर दिया है स्फीयर का, तो उसमें से रेडियस निकालेंगे थ्री सेंटीमीटर। अब सिंपल है, वॉल्यूम ऑफ स्फीयर का फॉर्मूला जो है वो डालेंगे और स्फीयर की वॉल्यूम पहले हम निकालेंगे। तो स्फीयर का फॉर्मूला है four by three pi r cube. तो फोर बाई थ्री पाई और आर की वैल्यू थ्री, उसको थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करना है क्योंकि आर क्यूब है। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे इस तरीके से और ये हमारा आंसर आएगा thirty six into twenty two by seven. इसको ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि बाद में ये सिंप्लीफाई हो जाएगा। अब क्या करना है, नेक्स्ट हमें रेडियस दिया है वायर, जो नया वायर फॉर्म हुआ उसका रेडियस हम क्या लेंगे, स्मॉल are. अब वॉल्यूम ऑफ वायर निकालेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ वायर जैसे मैंने समझाया सिलेंडर है, तो सिलेंडर का वॉल्यूम का फॉर्मूला लेना है pi r square h. H जैसे मैंने आपको समझाया वो हाइट है, और तो वो लेंथ ही होती है हाइट, इसलिए उसका एच होगा थर्टी सिक्स। तो इस तरीके से यहाँ पे ये हो गया pi r square into thirty six. अब यहाँ पे ये जो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर है थर्टी सिक्स इंटू ये पाई, और यहाँ पे है ये पाई आर स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो आर हमें निकालनी है वैल्यू, are हमें पता नहीं है, तो इन दोनों वॉल्यूम को हम इक्वेट करेंगे क्योंकि दोनों वॉल्यूम सेम ही है। तो यहाँ पे volume of wire is equal to volume of sphere, तो दोनों को हमने इक्वल इक्वेट किया। Thirty six pi r square ये वाला वॉल्यूम ऑफ वायर और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो निकला था वो thirty six pi, pi pi cancel, तो आर स्क्वायर क्या होगा, ये थर्टी सिक्स अपॉन यहाँ पे थर्टी सिक्स जाएगा, ये डिनोमिनेटर में इधर, तो आर स्क्वायर क्या आया वन, मतलब आर आया हमारा वन, तो रेडियस हमारा क्या निकला वन। तो क्वेश्चन में पूछा है फाइंड इट्स रेडियस, तो radius of the wire is one centimetre, ऐसे लास्ट में सेंटेंस लिखना ज़रूरी है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा कैसे सॉल्व करना है। अगर आपको मेरे वीडियो समझ में आते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए चैनल को। Thank you and thanks for watching.